कल के लिए चार चैप्टर्स पर ना आए ठीक है अभी बहुत टाइम है एक तो लिवीज देख लेता हूँ गात को लगाता चार घंटे बैठके बहुता और फिर अगले दिन अरे ये कल ही तो पढ़ा था मैंने याद क्यूं नहीं आ रहा सोची आपको कोई परहाई तैयार करना है जिसके लिए आपको चार घंटे परहाई करने की जरूरत है तो आप क्या कहते हो कौन सा उप्षन उस परहाई को याद रखने में जादा हेल्फुल है पूरी तरह से फोकस रहे कि चार घंटे लगादार बैठके पढ़ लेना या उस क्या अर्ली मॉर्णी क्या पढ़ाई के बाग दिस्ट्राक्टेड होना अच्छा है या बुड़ा इन सारे सवालों का साइंटिफिक जबाब मैं आज आपके साथ बेनेडिक केरी की नियू यॉक टाइम्स बेस सेलिंग बुक हाउवी लर्ण से शियर करने वाला हूँ ताक मिलेक के लिए उसे पानी दिना दिन में एक बार में ही लगा था तीन माइल चलने और भी कोई movie या कोई video देखते है तो हमें starting में कुछ चीजे और ending में कुछ चीजे ज्यादा अच्छे से याद रहता है compared to mirror time में जो सीन आते हैं ऐसा होता है क्योंकि किसी भी session के starting में and ending में concentration हमेशा pick में रहता है इसलिए कोई सेशन जितना छोटा हो उतना ही जाधा फायदेमन्द है दूसर रीजन आप कोई चीज जितना जाधा भूलोगे और फिर उसे महनत करके याद करने की कोशिश करोगे उतना ही जाधा वो चीज मेमोरी में और पर्मनेंट बन जाएगा जब आप बीच-बीच में ब्रेक लेते हो तो आप कुछ चीजे भूल जाते हो जिसे आपको रीकॉल करना पड़ता है और इसी से वो और पर्मनेंट बन जाते है ऐसा कई बार होता है एक टॉपिक पढ़ने के बाद हमें लगता है हाँ ठीक है समझ आ गया याद हो गया है पुड़ा और हम उसे छोड़के दूसरा कुछ पढ़ने लग जाते है लेकिन फिर जब एक्जैम में वो कुष्टेंस आ जाते हैं हम याद नहीं कर पाते है इस चीज को फ्लुएंसी इलूशन कहते है जब वो चीज आपकों के सामने है तब बेन में एक इलूशन क्येट होता है कि हाँ याद हो गया है असल में नहीं हुआ है इसलिए एक चीज चार बार देख देख के पढ़ने से अच्छा है उसे एक बार देख के पढ़ना और फिर बुक को बंद करके तीन बार जो पढ़ा है उसको रिकॉल करने की कोशिश करना मुझे पता है यह चीज पुदा जुदी करते है क्योंकि जब हम द्रेन से एक्टिवली कोई इन्फॉर्मिशन रिस्टोर करने की कोशिश करते है तो हमें मैनत करना पड़ता है और इसी लिए जादाता टाइम हम इसको एसकेप करने की कोशिश करते है उपर से फ्लुएंसी इल्यूशन तो है ही सपोर्ट करने के लिए तो हमें इस ट्रैप को अवाइट करना है 20% रिडिंग 80% रिसाइट देखो यहाँ पे भी 80-20 गिंसे बला गया स्मार्ट आइडिया 3 चेंज इस गुड़ पता नहीं बच्पन से मैंने कितनी बार सुनाए बेटा परहाई के लिए एक फिक्स टूटीन बना ले और हमेशा चेयर टेबल पर बैटके परहाई कर अब उनको कौन समझाए कि साइंस कुछ और ही कहती है दो ग्रूप ग्रूप में स्टूडेंट्स को लेके एक टेस्ट किया गया पहले ग्रूप को 20 मिनिट के लिए एक ही डूप में बैटके 50 वर्ट्स याद करने के लिए कहा गया और दूसरे ग्रूप के स्टूडेंट्स को दो अलग-अलग रूम में 10 मिनिट करके उन 50 वर्ट्स को याद क करने के लिए कहा गया इसके बाद जब इन दोनों ग्रूप के स्टूडेंट्स का टेस्ट लिया गया तो एक रूम में बैट के पढ़ने वाले ग्रूप के स्टूडेंट्स on an average सिर्फ 16 out of 50 words याद कर पाए वही दूसरे ग्रूप के स्टूडेंट्स जिनने दो भूल भी जाते हैं इसे ओवर कम करने के लिए हमें पर्टिकुलर्ली हर एक टॉपिक पर मास्टरी गेन करना होगा जिसके लिए तीन स्टेप्स फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है टेस्ट टीच एंड मिक्स सबसे पहला है टेस्ट मतलब आपने कुछ परहा और फिर तुरंत इंसान के साथ डिसकस करना है हो सकता है आपका छोटा भाई या बहन हो या आपका कोई दोस्त हो टीचिंग भी एक तरह से पढ़ाई करना ही है आपको किसी को सिखाने के लिए पहले से उसमें मास्टर बनने की ज़रूरत नहीं है आप जैसे जैसे लोगों को सिखाते चले जाओगे उतना ही जादा उस चीज में आप और मास्टर बनते जाओगे थार्ड और फाइनल स्टेफ है मिक्स जैसे होते हैं ना एक्सेसाइस बुक्स के लास्ट में मिस्लेनियस वैसे ही आपको डिपरेंट टॉपिक्स को लिंक करके कोई प्रॉब्लेम बनाके उसे परने के लिए दिया गया इसके बाद उन में से एक ग्रूप के स्टूडेंस को एक नैप लेने के लिए कहा गया लेकिन दूसरे ग्रूप को नैप लेने से मना कर दिया गया फिर जब इन दोनों ग्रूप के स्टूडेंस का टेस्ट लिया गया तो जिस ग्रूप को नैप ल स्टोर होना शुरूर होता है यह वो वक्त है जब हमारे दिमाग में से अनुप्सान नहीं बलकि फायदेमन्द है अब आते इस लिप पे क्या लेट नाइट पढ़ना अच्छा है या अरली मॉड्ड है हुमन नेचर के अकॉर्डिंग साइंटिस्ट का मानना है नीन के लिए सबसे अच्छा टाइम है रात को 11 बजे से लेकर सुबह के 7 बजे तक लेकिन अगर आपका इंटर्नल बॉडी क्लोग किसी बज़ा से औरेडी बहुत जादा चेंज हो चुका है तो यह टाइम आपके लि रहे एनरजीटिक रहे वही टाइम पढ़ने के लिए सही है और एक बात अगर अगले दिन आपका कोई थियोरी सब्जेक्ट में टेस्ट है तो उस मामले में रात को जल्दी सो जाना जादा बहतर है ताकि information subconscious mind से brain में processing होने के लिए टाइम मिल सके लेकिन अगर कोई ऐसा टे में distracted होना बहुत ही बुरी बात है लेकिन इंदा अर्लियर 20th century एक psychologist जिनका नाम है ब्लूमाज जाइगर निक उन्होंने एक बहुत ही इंटरिस्टिंग चीज नोटिस किया किसी रेस्टरॉन में एक waiter जिस table का bill पेड हो चुका है उस से अच्छा जिस table का bill अभी तक पेड न देने के लिए जाते हैं तो एक्जाम से पहले तो हमें फिर भी कुछ याद रहता है लेकिन जैसे ही वह एक्जाम खतम हो जाता है वह सारी चीज़ें हम जैसे तुरंत भूल जाते है ऐसा होता है क्यूंकि हमारे subconscious mind को पता होता है कौन सा task finished हो गया है या कौन सा अभी भी uncompleted है तो वह uncompleted task पे जादा ध्यान देता है और completed को जितना जल्दी हो सके remove करके space बनाने की भोशिश करता है हम इसी इसको अपने फायदे के लिए भी यूज कर सकते हैं इसलिए जब आप किसी बहुत ही tough या creative topic के बारे में पढ़ रहे हो या किसी project पे काम कर रहे हो तो बीच म माइन में processing होने लगते हैं जिससे नए नए आइडिया दिमाग में आने के chances बहुत जादा बढ़ जाते हैं तो अब अगर इस पूरे वीडियो को summarize करू तो बात ये बनता है 1. लगातार पढ़ने से अच्छा है बीच-बीच में break लेके पढ़ना 2. Untested fluency एक illusion है हमें टेस्टिंग के मिड़ा इस पर भरोसा नहीं करना चाहिए 3. पढ़ाई करने के लिए एक dedicated time and place के मदले different time and different place जादा फायदे मन्द है 4. जो चीज हमने पढ़ा है वो पूरा याद रख पाने के लिए तीन स्टेप से test, teach and mix 5. Enough sleep and a short nap पढ़ाई के लिए बहुत ही helpful है 6. Creative मामलों में जाइगनिक effect helpful हो सकता है अगर आप और details में इस बारे में जानना चाते हो तो नीचे description में दीवए link से जाके amazon.in से इस book को खरीच सकते हो आखिर में आपसे एक छोटा सा request अगर इस वीडियो से आपको अपनी life की किसी भी problem का solution दोने में सच में इतना सा भी मदद मिले तो ज़रूर like और comment करके हमें बताईए जितने likes आएंगे मैं समझूंगा उपने लोगों को मैंने थोड़ा सा मदद कर दिया है यही मेरी असली मकसद है अगला वीडियो अगले हपते ऐसे और वीडियोस पाने के लिए subscribe करके हमारे साथ connected रहिए more wisdom, more solution, better life